हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट्स, आज हम लोग जनरल साइंस के पार्ट बायोलॉजी से टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। समसूत्री विभाजन का महत्व है ये। समसूत्री विभाजन जो हमने पिछले वीडियो के अंदर पढ़ा था, mitosis, समसूत्री विभाजन, उसका एक महत्व है अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन में समसूत्री विभाजन ही प्रयुक्त होता है और REET लेवल टू में भी ये टॉपिक दिया हुआ है जंतुओं में जनन के नाम से। जंतुओं में जनन, उसमें प्रॉपर जंतुओं में जनन की विधि है, लेकिन यहाँ मैं एक दो विधियाँ एक्स्ट्रा बताऊंगा क्योंकि पूरा अलैंगिक जनन आपको क्लियर कर दूंगा। पादपों में भी अलैंगिक जनन का प्रोसेस लगता है तो वो भी हम क्लियर कर लेंगे। और तो टॉपिक डिस्कस करने वाले हम अलैंगिक जनन। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे जनन क्या है, जनन क्या है और फिर जनन कितने प्रकार का होता है, और फिर हम डिस्कस करेंगे अलैंगिक जनन को। तो टॉपिक डिस्कस करने से पहले सब्सक्राइब कर दें हमारे यूट्यूब चैनल को। हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की जनरल साइंस से संबंधित जितने भी वीडियो हैं, वो पटवार हो गया, REET हो गया, एसआई हो गया, एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, एनटीपीसी हो गया, टोटल वीडियोस आपको जो है वो जनरल साइंस से संबंधित वीडियो प्लेलिस्ट में अवेलेबल हो जाएंगे। और आप यूट्यूब पर हमारे चैनल को Shashi Sidana नाम से भी सर्च कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, तो अब डिस्कस करते हैं हम हमारे टॉपिक को, अलैंगिक जनन। तो सबसे पहली बात करें जनन क्या है। जनन क्या है? कोई भी जो प्रजाति है वो अपना अस्तित्व पृथ्वी पर बनाए रखना चाहती है तो वो जिस प्रक्रिया को यूज करती है वह प्रक्रिया है जनन। तो कोई भी प्रजाति अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए जिस प्रक्रिया का चयन करती है वो प्रक्रिया जनन कहलाती है। प्रजाति अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए जिस प्रक्रिया का चयन करती है वो प्रक्रिया जनन कहलाती है। और जनन में हम लोग मुख्यतः अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन को डिस्कस करने वाले हैं। अब अलैंगिक जनन क्या होता है और लैंगिक जनन क्या होता है, दोनों में क्या फर्क है अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन में।
लैंगिक जनन में नर व मादा दोनों जनक जनन की क्रिया में भाग लेते हैं, नर भी और मादा भी। लेकिन अलैंगिक जनन में केवल एक जनक ही, एक जनक ही जनन की क्रिया में भाग लेता है। अलैंगिक जनन में एक जनक ही जनक, जनन की क्रिया में भाग लेता है, तो वो अलैंगिक, अलैंगिक मतलब बिना लैंगिक क्रिया के, क्लियर, बिना लैंगिक क्रिया के होने वाला जनन, तो इसमें एक जनक ही भाग लेगा। लेकिन लैंगिक जनन में लैंगिक क्रिया होगी, यानी दोनों जनक भाग लेंगे, नर भी और मादा भी। तो अब बात करने वाले हम अलैंगिक जनन की। अलैंगिक जनन जिसमें एक जनक ही जनन की क्रिया में भाग लेता है और इससे जो संतति बनती है, जो संतति बनती है वो हूबहू अपने जनक की कॉपी होती है, प्रति होती है, हूबहू प्रति होती है अपने जनक की। तो जो इसमें एक ही जनक भाग लेता है और संतति जो होती है वो हूबहू प्रति होती है, बिल्कुल कॉपी होती है अपने जनक की। और वर्तमान में आकारिकीय और अनुवांशिकीय रूप से, आकारकीय और अनुवांशिकीय रूप से अगर कोई जीव अपने जनक के समान होता है तो उसे हम क्लोन की संज्ञा देते हैं। क्लियर? तो एक ही जनक जनन की क्रिया में भाग लेता है और इसमें जो संतति बनती है वो जनक की हूबहू प्रति होती है और वर्तमान में हूबहू जनक की हूबहू प्रति को क्लोन कहा जाता है। तो क्लोनिंग वगैरह भी हम लोग डिस्कस करेंगे क्योंकि वो भी जनन की विधियां ही हैं। क्लियर? तो क्लोनिंग, क्लोनिंग भी डिस्कस करेंगे, टेस्ट ट्यूब बेबी भी डिस्कस करेंगे हम लोग, क्योंकि वर्तमान में वो भी जनन की विधियों में ही चलेगा प्रोसेस सारा, तो उसको भी पूरा डिटेल में। तो हम ये नहीं कह सकते टेस्ट ट्यूब बेबी से क्वेश्चन पुट हो जाए तो अपन लोग ये नहीं कह सकते कि ये प्रश्न आउट ऑफ सिलेबस हो गया, क्योंकि हमारे उसने एक टॉपिक दे दिया जनन, जनन जंतुओं में जनन, टेस्ट ट्यूब बेबी जंतुओं में जनन है, कृत्रिम गर्भाधान भी जंतुओं में जनन के लिए यूज किया जाता है, वो मेथड भी हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्लोनिंग भी हम लोग पढ़ेंगे। तो तीनों टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे। टॉपिक कोई भी ऐसा नहीं होगा जो आपका मेरी ओर से मिस कर दिया जाए। जो भी विद्यार्थी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो वो यूट्यूब चैनल, मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर आप लोग प्लेलिस्ट में देखें तो आपको बहुत सारे वीडियो जो हैं आपके लिए मिल जाएंगे। तो हूबहू प्रति क्लोन कहलाती है वर्तमान में। अब हम बात करते हैं अलैंगिक जनन की विधियों की, कि कौन-कौन सी विधियां यूज होती हैं अलैंगिक जनन में। तो जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट मेथड जो हैं जिनसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में प्रश्न आता है, द्विखंडन, द्विखंडन, खंडन, पुनरुद्भवन या पुनर्जनन भी बोलते हैं इसको, पुनरुद्भवन, पुनरुद्भवन रीजनरेशन, पुनर्जनन के नाम से भी इसको जाना जाता है, पुनरुद्भवन। और चौथा जो मेन मेथड है वो है मुकुलन, मुकुलन बडिंग, मुकुलन यानी बडिंग। द्विखंडन, खंडन, पुनरुद्भवन, मुकुलन। द्विखंडन क्या होता है? द्विखंडन यानी दो टुकड़ों में विभाजित हो जाना। ये जनन सामान्यतः अमीबा में होता है। अमीबा में अलैंगिक जनन की विधि जो है वो द्विखंडन है। एक अमीबा जो है, जैसे ये मान ले अमीबा है, ये क्या होगा, दो भागों में बंटने लग जाएगा, इसमें खांच बननी शुरू हो जाती है और इस तरह एक अमीबा जो है वो दो भागों में बंटने लग जाता है और फिर यहाँ से इसका डिवाइडेशन हो जाता है, जिससे दो अमीबा बन जाते हैं। तो अमीबा में जो जनन है वो द्विखंडन के द्वारा होता है। तो कोशिका विभाजन, समसूत्री कोशिका विभाजन के द्वारा एक अमीबा दो भागों में विभाजित हो जाता है और प्रत्येक भाग से एक नया अमीबा बन जाता है। अमीबा में जो द्विखंडन है वो किसी निर्धारित तल से नहीं होता, लेकिन जो लिस्मानिया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, लिस्मानिया जो जीव है इसमें द्विखंडन की क्रिया एक निर्धारित तल से होती है। लिस्मानिया, जैसे मान लें, ये मान लें लिस्मानिया है तो बिल्कुल निर्धारित तल से यहां से शुरू होगा काम इसका, एक निर्धारित तल से, निर्धारित तल से इसका जो है वो विभाजन शुरू होगा इस तरह से, और ये दो भागों में डिवाइड होगा। क्लियर? तो लेस्मानिया, ये बात ध्यान रखना, लेस्मानिया में द्विखंडन की क्रिया एक निर्धारित तल से होती है। अमीबा में कोई निर्धारित तल नहीं है, कहीं से भी ये दो भागों में विभाजित हो सकता है। तो द्विखंडन, द्विखंडन अमीबा वाला ही क्वेश्चन मेनली पूछा जाता है। अमीबा में जनन की विधि है कौन सी? द्विखंडन। अब चले खंडन पे। खंडन और पुनरुद्भवन।
ऑलमोस्ट दोनों सेम मेथड है, लेकिन दोनों में फर्क क्या है? खंडन में क्या होगा, मान लो कोई जीव है खंडन में, जैसे खंडन जो है वो स्पाइरोगायरा में होता है। स्पाइरोगायरा में जो जनन का मेथड है, एग्जाम्पल ही कंपटीशन में पूछे जाते हैं। स्पाइरोगायरा में जो जनन का मेथड है वो है खंडन, और जो प्लेनेरिया है, प्लेनेरिया, प्लेनेरिया में जो जनन की विधि है वो है पुनरुद्भवन। प्लेनेरिया में जनन की विधि, प्लेनेरिया मोस्ट इंपोर्टेंट एग्जांपल है, कंपटीशन में पूछा जाने वाला। तारा मछली में भी पुनरुद्भवन होता है, प्लेनेरिया में भी पुनरुद्भवन होता है। खंडन, स्पाइरोगायरा में खंडन होता है। इसमें क्या होता है, ये मान लो कोई जीव है, ये बहुत सारे टुकड़ों में बंट जाता है, बहुत सारे टुकड़ों में। जैसे द्विखंडन में क्या हुआ, अमीबा दो टुकड़ों में बंटा, और खंडन में क्या होगा, कोई भी जीव बहुत सारे टुकड़ों में बंट जाएगा और प्रत्येक टुकड़े से एक नया जीव बन जाएगा, प्रत्येक टुकड़े से एक नया जीव बन जाएगा। तो इसमें क्या होगा, जनन की, खंडन में क्या होगा, जनन की ऐसी विधि जिसमें कोई जीव कई छोटे-छोटे टुकड़ों में खंडित हो जाता है और प्रत्येक टुकड़े से एक नया जीव बन जाता है, तो ऐसी विधि को हम खंडन कहते हैं। और स्पाइरोगायरा में जो जनन होता है वो खंडन द्वारा ही होता है। अब पुनरुद्भवन क्या है? पुनरुद्भवन प्लेनेरिया में, हाइड्रा में, हाइड्रा में मेन मुकुलन द्वारा ही होता है, लेकिन पुनरुद्भवन की प्रोसेस भी हाइड्रा में पाई जाती है। तारा मछली में भी पुनरुद्भवन पाया जाता है। प्लेनेरिया क्या है? ये प्लेनेरिया है, इस तरह का जीव होता है प्लेनेरिया। और प्लेनेरिया में क्या होगा, इसे अगर हम कई टुकड़ों में काट दें, जैसे मैंने यहां से इसके कट लगा दिया, यहां से भी कट लगा दिया, तो इसके तीन टुकड़े कर दिए, एक अपर, मिडल और लोअर। इसमें काटा जाता है जीव को और इसमें जीव अपने आप कई भागों में बंटता है। तो अगर किसी जीव को यानी प्लेनेरिया को मैंने क्या किया, तीन टुकड़ों में बांट दिया, तीन टुकड़ों में काट दिया, एक अपर पार्ट है इसका, ये इसका अपर पार्ट हो गया, ये इसका मिडल पार्ट हो गया और ये इसका लोअर पार्ट हो गया। तो प्रत्येक टुकड़े से एक नया प्लेनेरिया बन जाएगा। तो ये प्रोसेस जो होती है पुनरुद्भवन कहलाती है। तो पुनरुद्भवन में क्या होता है, यदि कोई जीव कई छोटे-छोटे टुकड़ों में या कुछ छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़े से एक नया जीव बन जाता है, हर टुकड़े से एक नया प्लेनेरिया विकसित हो जाएगा। तो ऐसे जनन को हम पुनरुद्भवन, ऐसे अलैंगिक जनन को हम पुनरुद्भवन के नाम से जानते हैं।
अब आता है मुकुलन, बडिंग। इसमें क्या होता है, जीव के शरीर पर, जीव के शरीर पर एक उभार बन जाता है, उभार बन जाता है, या आप कह दे अलैंगिक प्रजनन संरचना बन जाती है। जीव के शरीर पर अलैंगिक प्रजनन संरचना बन जाती है, एक उभार बन जाता है। जैसे हाइड्रा का एग्जाम्पल अगर हम लें तो ये मान लें हाइड्रा है, ये हाइड्रा हो गया, तो इसके शरीर पर एक उभार बनना शुरू हो जाता है यहां से। इसको हम बोलते हैं मुकुल, बड, मुकुल, कलिका, बड। ये मुकुल है, ये जो उभार बना है, ये उभार धीरे धीरे वृद्धि करता है। ये अलैंगिक प्रजनन संरचना है। मुकुल जो है वो अलैंगिक प्रजनन संरचना, अलैंगिक प्रजनन संरचना। धीरे धीरे ये उभार जो है ये वृद्धि करने लगता है और बड़ा होता जाता है और अंततः यहां से ये अलग हो जाता है और एक नया हाइड्रा बन जाता है। तो इस प्रकार हाइड्रा में जो अलैंगिक प्रजनन संरचना बनती है उसे मुकुलन, मुकुल बोलते हैं और ऐसे जनन को हम मुकुलन बोल, मुकुलन बोलते हैं। और कई अन्य जीवों में कुछ और जीव भी हैं जिनमें अलैंगिक प्रजनन संरचनाएं बनती हैं, जैसे कि पेनिसिलियम। पेनिसिलियम में जो अलैंगिक संरचना बनती है उसे हम बोलते हैं कोनिडिया। कोनिडिया जैसे हाइड्रा में मुकुलन से जनन होता है, वैसे ही पेनिसिलियम में जो संरचना बनती है वो कोनिडिया होती है। कोनिडिया जैसे आपको डायग्रामेटिक क्लियर करूं मैं तो इस तरह की स्ट्रक्चर पेनिसिलियम की, ये पेनिसिलियम है इस तरह की स्ट्रक्चर लिए हुए, और इसके ऊपर कई छोटी-छोटी गोलाकार संरचनाएं बन जाती हैं जिन्हें हम कोनिडिया कहते हैं। ये कोनिडिया हैं, ये जो गोलाकार संरचनाएं हैं ये कोनिडिया हैं। क्लियर? ये कोनिडिया होती हैं और इनसे फिर नया पेनिसिलियम बनता है। तो पेनिसिलियम में जो जनन होता है वो कोनिडिया के द्वारा होता है। ऐसे ही क्लेमाइडोमोनास में अलैंगिक चल बीजाणु, बीजाणु बनते हैं। क्लेमाइडोमोनास में अलैंगिक चल बीजाणु। क्लेमाइडोमोनास में अलैंगिक चल बीजाणु बनते हैं। पेनिसिलियम में कोनिडिया और क्लेमाइडोमोनास में अलैंगिक चल बीजाणु बनते हैं। क्लियर? तो ये जनन के कुछ उदाहरण आपके सामने। क्लेमाइडोमोनास में अलैंगिक चल बीजाणुओं द्वारा जनन होता है। जो अलैंगिक प्रजनन संरचनाएं हैं वो अलैंगिक चल बीजाणु होते हैं क्लेमाइडोमोनास में। पेनिसिलियम में उन संरचनाओं को कोनिडिया और हाइड्रा में उन संरचनाओं को मुकुल के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा अलैंगिक जनन की एक विधि आती है कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन जो पादपों में विशेषतः यूज होती है, कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन, कायिक प्रवर्धन। इसमें कायिक यानी काय का कोई भी भाग, जैसे पौधे में जड़, तना या पत्ती, काय का काय यानी शरीर, तो कोई भी कायिक भाग जड़, तना या पत्ती का यूज करते हुए जब हम नया पौधा तैयार कर देते हैं, नया पादप तैयार कर देते हैं, तो ऐसे जनन को कायिक प्रवर्धन, ऐसी विधि को हम कायिक प्रवर्धन के नाम से जानते हैं। यानी पौधे के कायिक भाग से नया पौधा तैयार किया जाता है। गन्ने में, गुलाब में, अंगूर में जो जनन होता है वो सामान्यतः कायिक प्रवर्धन के द्वारा ही होता है। और कायिक प्रवर्धन में विशेषता होती है कि इसमें जो पौधे लगाए जाते हैं उसमें फल और फूल बहुत कम समय में लग जाते हैं। फल और फूल बहुत ही कम समय में लग जाते हैं इसके, इसमें। और इसकी जो मुख्य विधियां हैं वो है परतन, कलम और रोपण। परतन, कलम और रोपण। तो कायिक प्रवर्धन की विधियों में परतन, कलम, रोपण, ये विधियां यूज होती हैं। तो कायिक प्रवर्धन, तो किसी भी कायिक भाग से नया पौधा तैयार होता है तो उसे हम कायिक प्रवर्धन के नाम से जानते हैं। तो साथियों ये था हमारा आज का वीडियो। कायिक प्रवर्धन तो मैंने जनरली बता दिया, पादपों में है, REET के अंदर सिर्फ जंतुओं में जनन है, तो आपने ये विधियां ध्यान रखनी है। क्लेमाइडोमोनास में हो गया, पेनिसिलियम में हो गया, वैसे तो पेनिसिलियम कवक है, पादपों में ही काउंट होता है, और हाइड्रा में मुकुलन हो गया। तो साथियों ये था हमारा आज का वीडियो अलैंगिक जनन। यदि आपको वीडियो समझ आया है, अच्छा लगा है, तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।